Very good evening to all of you. Welcome to Teacher Select Academy. मैं हूं गुफरान आलम। आज हम लोग जानेंगे Teaching Aptitude के बारे में डिस्कस करेंगे, स्पेशली ब्रीफ डिस्कशन, बहुत ही कम समय में और बहुत ही अच्छे तरीके से कोशिश की जाएगी कि Teaching Aptitude क्या होता है उसको समझा जाए। स्टेट वगैरह में पेपर के लिए चूंकि डिस्कस कर रहे थे थोड़ी देर पहले लास्ट वीडियो में, तो सोचा कि स्टेट के लिए Teaching Aptitude क्या है जरा सा स्टूडेंट्स को समझा दिया जाए। चलिए देखते हैं, टीचिंग को जरा सा समझते हैं सबसे आसान भाषा में कि टीचिंग क्या है। आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं, teaching is an art as well as science. शिक्षण एक कला भी है, शिक्षण एक विज्ञान भी है। इसमें दो शब्द निकल के आते हैं जिसको समझाने की आवश्यकता है, एक आर्ट और एक साइंस। कि उसे आर्ट और साइंस क्यों कहा जाता है? शिक्षण अपने आप में जितना आर्ट है उतना ही साइंस भी है। कैसे? इस चीज को जरा सा समझने के लिए हम डिस्कस करेंगे अभी। आर्ट का मतलब कला होता है। कला जो हमारे अंदर है, हमारी अपनी है, जो हमारे अंदर जन्मजात शक्ति, जन्मजात क्षमता या किसी काम के प्रति जो कौशल या स्किल हमारे अंदर डेवलप होती है, वो हमारा आर्ट होता है। हर शिक्षक का पढ़ाने का अपना एक अंदाज होता है, अपनी एक कम्युनिकेशन होती है, अपनी एक डिलीवरी होती है, अपनी एक नॉलेज होती है, परफॉर्मिंग स्टाइल होती है, सब कुछ अपना एक अलग होता है। वो हर शिक्षक का अपना एक आर्ट होता है पढ़ाने का। पटना में जितने भी शिक्षक, या पूरे इंडिया की मैं बात करूं या पूरे वर्ल्ड की बात करूं, हर शिक्षक का पढ़ाने का अपना एक अंदाज, अपना एक स्टाइल होता है। कुछ लोग स्टूडेंट्स को लोट पोट करके हंसा हंसा के पढ़ाते हैं, कुछ लोग इतना सीरियस मोड में रहते हैं, अपने तरीके से पढ़ाते हैं, कुछ लोग कंटेंट और मैटर के अलावा कोई बातचीत करना नहीं चाहते, कुछ लोग आते हैं बस लिखना शुरू करो और स्टूडेंट लिखते रहते हैं, वो उनकी अपनी स्टाइल है। कुछ लोग डिस्कशन पे ज़्यादा टाइम देते हैं, लिखने पे कम देते हैं, उनकी अपनी स्टाइल है। हर आदमी की पढ़ाने की, हर टीचर की पढ़ाने की अपनी एक कला होती है। ये वही कला है जो हर टीचर को दूसरे शिक्षकों से भिन्न होने में या भिन्न रूप से बताने में मदद करती है। मैं जो चीजें जैसे पढ़ा रहा हूं, जरूरी नहीं है कि दूसरे शिक्षक भी उन चीजों को वैसे ही मेरी तरह पढ़ाए समझाए, मुझसे बेहतर हो सकता है, मुझसे अलग तरीके से हो सकता है। तो ये उसकी अपनी एक कला है। हर शिक्षक के पास अपनी एक कला जरूर होती है पढ़ने पढ़ाने को लेकर, और यही कला उसे बाकी लोगों से, बाकी शिक्षकों से अलग करती है, भिन्न बताती है।
और उसकी पहचान बाकी शिक्षकों की तुलना में स्टूडेंट्स के बीच एक अलग इमेज, एक अलग पहचान बनाती है, वो उसकी कला है। तो शिक्षण में जो हमारी स्किल है पढ़ाने का, जो मेरा कौशल है, जो मेरा स्टाइल है, जो मेरा अंदाज है पढ़ाने का, वो मेरा आर्ट है। उसी तरह हर टीचर का अपना पढ़ाने का अंदाज, अपने पढ़ाने का आर्ट, अपनी चीजें अलग-अलग होंगी। हर बच्चे का भी अपना अलग होता है। तो इसको इंडिविजुअल डिफरेंस से रिलेट कर सकते हैं। जैसे हर आदमी एक दूसरे से कुछ मान्यताओं में अलग होता है, ईश्वर ने ही अलग-अलग बना के भेजा है। तो शिक्षकों में इस आर्ट या इस कला को लेकर विभिन्नता को दर्शाया जा सकता है। तो शिक्षण एक कला है, इसको आपने समझा। कला किस रूप में है मैंने आपको बताया। अपनी स्टाइल हो सकती है, अपनी एटीट्यूड हो सकती है, अपनी इलेबोरेशन हो सकती है, डिलीवरिंग कैपेसिटी हो सकती है। तो हमारी आर्ट दूसरों से अलग है और हर टीचर की अपनी एक आर्ट जरूर होती है पढ़ने पढ़ाने को लेकर। तो फिर साइंस क्या है? टीचिंग को हम साइंस भी क्यों कहते हैं? अगर साइंस को मैं डिफाइन करना चाहूं, साइंस को बताना चाहूं, तो कहा जाता है science is a systematic knowledge of anything. किसी भी चीज के, किसी भी विषय के क्रमबद्ध ज्ञान को ही विज्ञान कहते हैं। बचपन से आप पढ़ते सुनते आ रहे होंगे कि किसी भी विषय के क्रमबद्ध ज्ञान को, क्रमबद्ध यानी एकदम सिस्टमेटिक अगर हम ज्ञान हासिल कर रहे हैं तो वो हमारा विज्ञान कहलाता है। तो शिक्षण में भी कोई ना कोई सिस्टम जरूर मौजूद होगा पढ़ने पढ़ाने का। यूँ ही हम कहीं से भी कोई भी टॉपिक तितर बितर तो नहीं पढ़ाते हैं। शिक्षकों का पढ़ाने का जो अपना एक अंदाज होता है, तो जो कंटेंट और टॉपिक पढ़ाने आते हैं उसमें सिस्टमेटाइजेशन को रखते हैं। क्रमबद्ध तरीके से टॉपिक को कैसे प्रस्तुत करना है उसकी कला उन्हें बेहतर आती है, समझ में आती है। स्टूडेंट्स को क्या बातें समझ में आएँगी, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स चले, अब्स्ट्रैक्ट टू कंक्रीट चले कि कंक्रीट टू अब्स्ट्रैक्ट चले, ये सब शिक्षक पे निर्भर करता है। अमूर्त से मूर्त की ओर जाना, सरल से कठिन की ओर जाना, ज्ञात से अज्ञात की ओर जाना, शिक्षकों की अपनी स्ट्रेटजी होती है। स्टूडेंट्स की आईक्यू लेवल को ध्यान में रख के और उनकी लर्निंग को ध्यान में रख के, इन्वायरमेंट को ध्यान में रख के उसका चयन करते हैं। तो क्रमबद्ध तरीके से अपने ज्ञान को प्रस्तुत करना जिसे छात्र आसानी से ग्रहण कर सके, तो पढ़ाने की ये जो मेरी कला है सिस्टमेटिक, ये मेरा विज्ञान है। दो शब्द में इसे ऐसे समझ सकते हैं, जहाँ सिस्टम मौजूद है वहाँ साइंस मौजूद है, और जहाँ साइंस है वहाँ सिस्टम जरूर है।
जैसे कोई आदमी किसी काम को बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से करता है और बिना कोई गलती करे सही नतीजे तक पहुँच जाता है तो लोग कहते हैं, अरे, बहुत साइंटिफिक काम करता है ये तो। साइंटिफिक कहने का मतलब ही है कि काम बिल्कुल सिस्टमेटिक हुआ हो। तो शिक्षण भी वैसे ही बहुत ही सिस्टमेटिक प्रोसेस है। कला तो है ही, कला के बारे में आप समझ चुके हैं, लेकिन विज्ञान भी है, सिस्टम मौजूद है यहाँ। अब सोचते होंगे कि सिस्टम इसमें कौन सी सोचने देखने वाली बात है, यहाँ कौन सी सिस्टम नज़र आ रही है? सिस्टम है। आप याद कीजिए कि जब आप बीएड कर रहे होंगे तो सेकेंड ईयर में या जो लोग वन ईयर में किए होंगे सिक्स मंथ के बाद आपको लेसन प्लान की ज़िम्मेदारी सौंपी जाती है और स्कूलों में पढ़ाने को लेकर एक कवायद शुरू हो जाती है। कुछ याद आया? अब आप लेसन प्लान की जब बात करते हैं तो वहाँ प्लानिंग आ रही है और प्लानिंग बिना सिस्टम के पॉसिबल नहीं है। तो लेसन प्लान जब हम करते हैं तो लेसन प्लान में जो स्टेप्स हैं, स्टेप्स को बिना आगे पीछे किए स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके हम लेसन प्लान को कंप्लीट करते हैं ताकि अगले दिन हमें क्लास में बच्चों के साथ उस लेसन प्लान को डिस्कस करना है और एक इनविजिलेटर हमारे ऊपर होते हैं, हमारी सर्विलेंस के लिए होते हैं, हमें चेक करने आते हैं कि मेरी शिक्षण कितनी बेहतर तरीके से हो रही है, क्या वो वेल प्लान्ड है, क्या वो साइंटिफिक हो रही है कि नहीं हो रही है, सिस्टमेटिक हो रही है कि नहीं हो रही है, इसको चेक करने के लिए एक आदमी आते हैं। तो जब हम शिक्षण करते हैं, लेसन प्लान प्रिपेयर करते हैं, उसके स्टेप बाय स्टेप चीजों को फॉलो करते हैं, तो सिस्टम से जहाँ काम करेंगे साइंस मौजूद है। तो शिक्षक जब क्लास में पढ़ाने आता है तो यूँ ही तो नहीं है कि बस सो के उठा या कहीं खेत से आया या जहाँ से भी मन हुआ आया और आके पढ़ाना शुरू कर दिया, नहीं, ऐसा कभी नहीं होता। शिक्षक क्लास में आने से पहले हमेशा तैयारी करते हैं, चीजों को पढ़ते हैं, तथ्यों को समझते हैं और स्टूडेंट्स के बीच उसे कैसे प्रस्तुत करें इसको लेकर एनालिसिस करते हैं और एक वेल प्लान्ड स्टेटस के साथ वो क्लास में पहुँचते हैं और तब आपकी क्लास एक घंटे की होती है। एक टीचर को एक घंटा पढ़ाने के लिए जितनी मेहनत करनी पड़ती है आप सोच नहीं सकते। वो जनरल स्टूडेंट चार पाँच घंटे भी मेहनत करे तो शिक्षक के उस एक घंटे पढ़ाने की मेहनत को कंप्लीट नहीं कर सकते। एक शिक्षक एक घंटा पढ़ाने के लिए तीन तीन चार चार घंटे तक स्टडी करता है चीजों को, अच्छे से पहले खुद समझता है और तब फिर स्टूडेंट्स के पास उन कंटेंट्स को डिलीवर करता है और कम से कम शब्दों में अच्छे एग्जाम्पल के साथ बच्चों को समझाने की कोशिश करता है। तो शिक्षक की तुलना किसी से करना बिल्कुल बेमाने होगा, एक बेईमानी सी हो जाएगी शिक्षकों के साथ कि उसकी तुलना किसी से की जा रही हो। हर शिक्षक की अपनी एक कला होती है और पढ़ाने के लिए अपना जो स्टैंडर्ड है, अपना एक सिस्टम है, वो एक साइंस है। इसीलिए टीचिंग को कहा जाता है कि एक आर्ट भी है, साइंस भी है। आर्ट इसलिए कि मेरे पढ़ाने का वो मेरा अंदाज, मेरी कला है, लेकिन काम को सिस्टमेटिक तरीके से कंप्लीट करना और स्टूडेंट्स की लर्निंग को इंक्रीज करना, वेल प्लान्ड मैनर में सिस्टमेटिक तरीके से करना साइंस कहलाता है। तो मेरे ख्याल से आपको बिल्कुल समझ में आ गई होगी कि टीचिंग से हम आर्ट और साइंस को क्यों रिलेट करते हैं। क्लियर हो गया? अब टीचिंग करते क्यों है भाई? स्टूडेंट्स का जो जनरल लाइफ स्टाइल है, जो लर्निंग है, जो वो इन्वायरमेंट से, अपने आस पड़ोस से, अपने माँ बाप से, लोगों से, चीजों से जो सीख रहा है, उसको कैसे तरतीब में, सीक्वेंस में करके और फिर उसे प्रस्तुत करना और किताबी ज्ञान को बाहरी दुनिया से जोड़ के पढ़ाना शिक्षक का लक्ष्य होता है, ताकि उसमें, उसके बिहेवियर में, उसके व्यवहार में कुछ वो परिवर्तन आए जो एक अच्छे नागरिक के गुणों में शामिल होते हैं। वो बनाना मुख्य मकसद होता है शिक्षक को। इसीलिए राष्ट्र निर्माता का नाम दिया गया है। एक राष्ट्र के निर्माण में शिक्षक की ही भूमिका सबसे महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि स्टूडेंट्स को वो प्रिपेयर करता है, तैयार करता है एक अच्छे राष्ट्र के निर्माण के लिए, ताकि किसी भी सेक्टर में स्टूडेंट्स क्या करें, चीजों को सीखने और पढ़ने के बाद अपने स्किल का इस्तेमाल करके देश की तरक्की में योगदान दे सके। शिक्षक उस लायक उसे बनाता है। समाज में सभ्य व्यक्ति के रूप में वो अपना नाम कर सके, इसलिए शिक्षक दिन रात मेहनत करता है एक अच्छा समाज निर्माण करने के लिए। इसीलिए कहा जाता है कि एक वक्त कम खाइए लेकिन अपने बच्चों को पढ़ाइए। बहुत जरूरी है शिक्षा, क्योंकि किसी बड़े फिलोसफर और दार्शनिक ने कहा है कि दुनिया की तमाम रोशनी किताब के इन काले अक्षरों में छिपी होती है। अक्षर काले होते हैं किताब में लिखे हुए, लेकिन पूरी दुनिया की रोशनी इन्हीं काले अक्षरों में छिपी है। जो पढ़ते हैं उनकी गहराइयों में जाते हैं, चीजों को समझते हैं, वो दुनिया में अपना नाम रोशन करते हैं और दुनिया को उस व्यक्ति से बहुत फायदा होता है। वो कुछ ऐसा दे जाता है, कुछ ऐसा दुनिया के लिए कर जाता है जिसे दुनिया याद करती है। तो इसलिए एक वक्त कम खाए लेकिन अपने बच्चों को शिक्षा जरूर दे, किसी भी स्तर की शिक्षा क्यों ना हो।
तो जितना टीचिंग करना जितना अपने आप में एक आर्ट है, उतना साइंस भी है। साइंस इसलिए क्योंकि सिस्टमेटिक तरीके से सब चीजों को प्रस्तुत किया जाता है कि स्टूडेंट्स बेहतर तरीके से समझ सके और लर्निंग को पूरी तरह आत्मसात कर सके, इसके लिए किया जाता है। स्वामी विवेकानंद की एक बहुत ही अच्छी लाइन याद आ रही है, मैं आपको बता दूं। उन्होंने शिक्षकों के लिए एक लाइन कहा कि वह दीपक जो स्वयं रोज जलता नहीं है वह दुनिया को क्या रोशन करेगा। शिक्षकों पे यह चीज डायरेक्ट लागू होती है कि जो शिक्षक रोज मेहनत नहीं करता, रोज पढ़ाई नहीं करता, यानी कि खुद नहीं जलता है, वो दुनिया को कैसे रोशन करेगा, यानी बच्चों को बेहतर शिक्षा कैसे प्रोवाइड कराएगा। तो इन तथ्यों को आपको समझने की जरूरत है, आपको बहुत मेहनत करने की जरूरत है। अगर आपका लक्ष्य है शिक्षक बनना, स्कूल तक पहुंचना लक्ष्य नहीं होना चाहिए, समाज निर्माता के रूप में आपका लक्ष्य बनना होना चाहिए कि आपको समाज की बागडोर दी जा रही है, एक पीढ़ी आपके हाथों में होगी जिसे आप क्या बनाएंगे वो आप पे निर्भर करता है। तो टीचिंग करना बहुत ही अपने आप में टफ काम है और एक्सपर्ट के लिए उतना ही आसान काम है। तो एक एक्सपर्ट टीचर बनिए, नॉलेज एक्सपर्ट बनिए अपने फील्ड में, और अपने आर्ट को और अपने साइंस को अपने टीचिंग में इस तरह समाहित कर लीजिए कि लोगों के सामने जब प्रस्तुत कीजिए तो लोग कहे कि हाँ बेशक दम है इस शिक्षक में। वो दम लाइए अपने आप में। Teaching Aptitude जो आपको 50 नंबर के लिए पूछे जाएंगे, जनरल हर जगह, नेट के एग्जाम में भी जो आपको असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए नेट का एग्जाम होता है उसमें भी Teaching Aptitude से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे आपको। आप हाई स्कूल प्लस टू के टीचर बनने जा रहे हैं, Teaching Aptitude के क्वेश्चन होंगे। आप प्राइमरी के टीचर बनने जा रहे हैं तब भी आपके अंदर टीचर वाला एप्टीट्यूड तो होना ही चाहिए। तो टीचिंग का एप्टीट्यूड नहीं है और हम टीचर बनने आ गए, कोई कॉम्बिनेशन ही सेट नहीं होता। इन्हीं चीजों को समझाने के लिए मैंने आज की ये वीडियो स्पेशली बनाया है। आप समझिए, आपने अभी टीचिंग को समझा, एक ही लाइन में इतने देर से मैं डिस्कस कर रहा था, अब आपको समझ में आ गई होगी। अब हम एप्टीट्यूड की चर्चा करते हैं। एप्टीट्यूड क्या है? जैसा कि बोर्ड पे आप देख पा रहे हैं एप्टीट्यूड के बारे में, एप्टीट्यूड को हिंदी में अभी क्षमता कहते हैं, वहां बोर्ड पे लिखा हुआ है, अलग से फिर हिंदी की डिमांड नहीं कीजिएगा। एप्टीट्यूड यानी अभिक्षमता, यानी a natural ability to do something। किसी भी काम को करने के लिए व्यक्ति की जो अपनी प्राकृतिक क्षमता है, जो आपके अंदर जन्मजात है, उस क्षमता को प्रस्तुत करना या किसी काम को अपनी जन्मजात शक्तियों या जन्मजात क्षमता के साथ उसको कंप्लीट करना, किसी काम को सीख लेना एप्टीट्यूड कहलाती है। बहुत ही फ्यूचरिस्टिक वर्ड है।
एप्टीट्यूड का मतलब हमेशा भविष्य से संबंधित है। जैसे Teaching Aptitude ये ज़ाहिर करता है कि एग्जामिनेशन हॉल में 50 नंबर के इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद उसके स्कोरिंग के आधार पर भविष्य में आप शिक्षक बनेंगे या नहीं बनेंगे, इसकी चर्चा की जाती है। भविष्य से संबंधित है, इतना ध्यान रखने की बात है। एप्टीट्यूड हमेशा भविष्य से रिलेट करके ही समझा जाता है। जैसे आपको याद होगा, टीचर एग्ज़ाम देने से पहले मुझे लगता है बहुत सारे लोगों ने अलग अलग जनरल कंपटीशन की तैयारी की होगी। एसएससी के एग्ज़ाम होंगे, बैंकिंग के एग्ज़ाम होंगे या जनरल और भी कोई एग्ज़ाम होंगे, आईएएस सिविल सर्विसेज़ के एग्ज़ाम होंगे, बीपीएससी वगैरह के क्वेश्चन या किसी भी स्टेट स्टेट पीसीएस वगैरह में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसमें जनरल एप्टीट्यूड लिखा जाता है। पेपर पे आप ऊपर ही देखते होंगे, बोल्ड अक्षरों में बड़ा सा जनरल एप्टीट्यूड लिखा रहता है, यानी सामान्य अभिक्षमता। ये टेस्ट आपकी इसलिए हो रही है क्योंकि भविष्य में आप इस पद पर काम करने लायक है कि नहीं है, इस टेस्ट से जाँच की जाएगी। भविष्य में काम करने लायक है कि नहीं। इसलिए किसी भी भविष्य में होने वाले काम की जाँच पहले अगर करनी हो तो उस चीज़ से रिलेटेड जो टेस्ट हम प्रिपेयर करते हैं वो एप्टीट्यूड टेस्ट होता है। आपको पायलट बनना है, एप्टीट्यूड टेस्ट देना होगा। आपने आईआईटी, आईएमए या मैनेजमेंट वगैरह किया होगा तो कोई कंपनी आपको जॉब ऑफ़र करने जो आती है, जॉब फेयर वगैरह जो लगते हैं वहाँ पे, तो आपकी एक स्क्रीनिंग टेस्ट होती है, उसमें आपके एप्टीट्यूड की ही जाँच होती है कि जब तक ये एप्टीट्यूड टेस्ट आप पास नहीं करेंगे भविष्य में उस पद के लायक आप नहीं हैं। यानी कि अगर आपके अंदर एप्टीट्यूड उस काम के लिए नहीं है तो कोई भी कंपनी, कोई भी स्कूल, कॉलेज आपको क्यों ले। उसी तरह शिक्षक बनने के लिए भी आपको एप्टीट्यूड की आवश्यकता है, जिसको हम Teaching Aptitude कहते हैं। यानी शिक्षक बनने के लिए भी आप में शिक्षक वाले गुण, शिक्षक बनने वाली अभिक्षमता का होना बहुत ज़रूरी है। जैसे पायलट बनने के लिए पायलट को जैसा ज्ञान होना चाहिए वैसी ज़रूरत है। इसी एप्टीट्यूड की जाँच अगर हम ट्रेन के रेलवे ड्राइवर की अगर जाँच कर ले, लोको पायलट वगैरह की, तो उसमें भी एप्टीट्यूड से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, रेलवे में भी पूछे जाते हैं। उसको हम जनरल एप्टीट्यूड कहते हैं, जो हर व्यक्ति में होना चाहिए। आप में भी शिक्षक होने के नाते होना चाहिए, जनरल एप्टीट्यूड आपके अंदर होना ही चाहिए। लेकिन शिक्षक बनने आप जा रहे हैं तो आपके अंदर Teaching Aptitude का भी होना बहुत जरूरी है। ये एप्टीट्यूड हमें फ्यूचरिस्टिक बनाता है, भविष्य में किसी पद पर काम करने लायक हमारी नॉलेज, हमारी स्किल है या नहीं है, उसकी जाँच पहले करना एप्टीट्यूड की जाँच करने से समझा जाता है। तो मुझे लगता है कि अब अगर आप टीचिंग और एप्टीट्यूड को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे।
ये क्यों ज़रूरी है एक शिक्षक बनने के लिए, ये भी आप समझ लिए, क्योंकि आपकी क्षमता की, आपकी नेचुरल एबिलिटी की, एबिलिटी जो हम क्रिएट कर ले वो नहीं, नेचुरल एबिलिटी जो आपके अंदर जन्मजात शक्ति के रूप में, इनेट पावर के रूप में आपके अंदर मौजूद है, उसकी चर्चा हो रही है। हम डेवलप कर ले दो चार महीनों में, वैसा कुछ नहीं है। नेचुरल एबिलिटी किसी काम को करने की जो है आपकी, उसकी जाँच कर लेना एप्टीट्यूड के टेस्ट में शामिल होता है। और उस काम को करने की अगर आपके अंदर क्षमता और सलाहियत है, यानी उस काम और उस विषय के प्रति आपका एप्टीट्यूड है। एप्टीट्यूड हर आदमी का दूसरे से डिफरेंट होता है। इंडिविजुअल डिफरेंस का एक की वर्ड माना जाता है एप्टीट्यूड। तो डिटेल क्लास में इसको अच्छे से समझेंगे जब हम पढ़ाई करेंगे स्टेट वगैरह को लेकर या सीटेट को। बस ये समझना है आपको कि टीचिंग को लेकर एप्टीट्यूड आप में होना ही चाहिए। आप डेवलप कीजिए, चीजों को पढ़िए, समझिए, डिस्कशन कीजिए, टॉपिक को अच्छे से पढ़िए, शिक्षा के दर्शन को पढ़िए, आपको बेशक सारी चीजें क्लियर हो जाएँगी, समझ में आ जाएँगे। तो बस आज के लिए इतना ही। आप सभी को मेरा आदाब, नमस्कार। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।